प्रिय विद्यार्थियों, आज जिस विषय पर हम अध्ययन करने जा रहे हैं, वह है ऋग्वैदिक सभ्यता। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, वह सभ्यता जो हमें ऋग्वेद से पता चलती है। ऋग्वेद आर्यों का प्राचीनतम ग्रंथ है। कुल 1017 सूक्त हैं, जिनमें 11 बालखिल्य सूक्त यदि हम जोड़ दें तो 1028 सूक्त माने जाते हैं। सूक्त का अर्थ होता है सुंदर उक्ति या श्रेष्ठ कथन। ऋग्वेद के ये सूक्त दस मंडलों में विभाजित हैं। प्रत्येक सूक्त एक देवता और एक ऋषि का नाम लिए हुए है। देवता तो वह है जिसकी स्तुति या आराधना में या उसकी प्रशंसा में सूक्त के मंत्रों की रचना की गई है। और ऋषि कौन है? उन मंत्रों को देखने वाला है, यानी मंत्र दृष्टा है। छह ऋषियों के नाम हमें प्रमुख रूप से प्राप्त होते हैं। वो हैं गृत्समद, भारद्वाज, अत्रि, विश्वामित्र, वामदेव और वशिष्ठ। इनके अतिरिक्त कुछ स्त्री ऋषियों के नाम भी ऋग्वेद में हमें प्राप्त होते हैं, जो हैं लोपामुद्रा, घोषा, अपाला, शची और पौलोमी आदि। ऋग्वेद काल के अंदर आर्यों की भौगोलिक स्थिति क्या रही थी, जब हम इसे देखते हैं तो हम पाते हैं कि इस समय यानी ऋग्वेद के समय में आर्य सप्त सैंधव प्रदेश में रहते थे। सप्त सैंधव प्रदेश का अर्थ है सात नदियों वाला प्रदेश। ये सात नदियाँ कौन सी थी? सिंधु, सरस्वती, शतुद्री यानी आज जो सतलज कहलाती है, विपाशा जो व्यास कही जाती है, परुष्णी जिसे हम रावी के नाम से जानते हैं, अस्किनी जो चेनाब कहलाती है और वितस्ता यानी झेलम नदी द्वारा सिंचित क्षेत्र। इस क्षेत्र में आर्य सर्वप्रथम रह रहे थे। इसके अतिरिक्त ऋग्वेद में हमें कुछ अन्य नदियों का भी नाम मिलता है, जिसमें अफगानिस्तान की कुभा है, सुवास्तु है, क्रुमु है और भारत की ही गोमती का भी नाम हमें मिलता है।
गंगा और यमुना नदी की बात करें तो उनका उल्लेख मात्र दो तीन बार हुआ है, जिससे ज्ञात कर सकते हैं हम कि आर्य गंगा यमुना के बारे में जानते थे, लेकिन गंगा यमुना तक पहुँचे नहीं थे। इसके अतिरिक्त हिमवंत यानी हिमालय का उल्लेख है, लेकिन विंध्याचल और नर्मदा नदी का उल्लेख हमें प्राप्त नहीं होता है। ऋग्वेद में जो नदी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, वो है सरस्वती। सरस्वती का बड़ा ही महात्म्य है। सरस्वती नदी को ऋषियों ने बहुत ही ओजस्वी शब्दों में और बड़े ही भाव में विभुक्त शब्दों में उसका वर्णन किया है। उसे नदी तमा, अम्बे तमे, देवी तमे कहा गया है। अब बात करते हैं हम आर्यों की राजनीतिक स्थिति की। हमें ऋग्वेद से पता चलता है कि इस समय आर्य जनों यानी कबीलों के रूप में संगठित थे। एक जन में एक ही वंश के व्यक्ति होते थे, यानी एक ही नाभि से जो उत्पन्न है, एक ही माता पिता की जो संतानें हैं, वो सारे के सारे लोग जब परिवार बढ़ता चला जाता था, वो सारे के सारे एक कबीले के रूप में रहते थे। ऋग्वेद के अनेक सूक्त हैं जिनमें पंचजना यानी पाँच जनों का उल्लेख किया गया है और ये पाँच प्रमुख जन कौन से हैं? पुरु, यदु, तुर्वश, अनु और द्रुह। इसके अतिरिक्त भरत, सृंजय, क्रिवी अन्य जनों का नाम भी हमें ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में एक दशराज्ञ युद्ध का भी वर्णन मिलता है और यह युद्ध कैसे हुआ था? दस जनों के राजाओं के संगठन के द्वारा भरत नामक जन के राजा सुदास के विरुद्ध परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया था, जिसमें सुदास की विजय हुई थी। ये जो जन का अधिपति होता था या जन का जो नायक होता था, उसे राजन कहा जाता था। राजन का कार्य था युद्ध के अंदर अपने जन का नेतृत्व करना। इसीलिए उसे कहा गया था गोपा जनस्य, यानी जन का रक्षक, ये उसे कहा गया था। ऋग्वेद में हमें ऐसे उल्लेख मिलते हैं जिससे प्रतीत होता है कि आरंभ में राष्ट्र या जन की प्रजा, जिसे विष कहा जाता था, वो राजा का निर्वाचन करती थी। क्योंकि ऋग्वेद के अंदर राजा की जब वो दान कर रहा है तो वंशावलियाँ भी दी गई हैं। इससे ऐसा लगता है कि संभवतः राजा का जो पद है वो वंशानुगत भी होने लगा होगा। लेकिन फिर भी राजा चाहे निर्वाचित रहा हो, चाहे वंशानुगत रहा हो, उसे निरंकुश होने का अधिकार नहीं था। दो वजह थी इसकी। एक तो ये था कि जब राजा सही तरीके से कार्य नहीं करता तो उसे जनता वापस बुला सकती थी और उसकी जगह किसी योग्य व्यक्ति को नियुक्त कर सकती थी। और दूसरा, ऋग्वेद में हमें सभा और समिति का उल्लेख मिलता है, जो दोनों ब्रह्मा की पुत्रियाँ थीं और ये राजा पर अंकुश रखने का कार्य करती थीं। तो राजा चाहे निर्वाचित हो, चाहे वंशानुगत हो जाए, उसके ऊपर सभा और समिति का अंकुश बना रहता था। राजा के कार्य होते थे प्रजा की रक्षा करना और जब युद्ध हो किसी अन्य जन के साथ तो उस समय युद्ध में नेतृत्व करना। और इसके बदले में जो जन थे, जो प्रजा थी, वो अपनी इच्छा से उसे बलि या भेंट या उपहार या उसे कर समझ लीजिए, वो देती थी। राजा ही अकेला ऐसा व्यक्ति था जो विष से यानी जन से बलि प्राप्त करने का अधिकारी था। राजकीय अधिकारियों के नाम का भी हमें उल्लेख मिलता है। राजा की सहायता हेतु तीन प्रमुख पदाधिकारी थे। पहला था पुरोहित, जिसका पद बहुत ही सर्वोपरि था, महत्वपूर्ण था। ये शांति और युद्ध दोनों ही स्थितियों में राजा का मार्गदर्शन करता था। जब शांति होती थी तो ये हवन यज्ञों द्वारा देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त करता था ताकि जन जो है उसमें प्रगति हो, उसका विकास हो। और जब युद्ध होता था तो ये अपने मंत्रों के द्वारा देवताओं को प्रसन्न करता था ताकि युद्ध में राजा की विजय हो। दूसरा जो अधिकारी था वो था सेनानी। सेना के अध्यक्ष की भांति ये कार्य करता था। और तीसरा अधिकारी था ग्रामणी, जो ग्राम प्रशासन, चाहे वो आर्थिक प्रशासन हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे सैनिक हो, इन सब का प्रमुख होता था। एक हमें वाज्रपति का नाम भी मिलता है। संभवतः एक ही अधिकारी के ये दो नाम रहे होंगे। ऋग्वेद से हमें ये जानकारी नहीं मिलती कि ग्रामणी गाँव के लोगों के द्वारा नियुक्त होता था या राजा उसे नियुक्त करता था।
लेकिन गाँव का अधिकारी यही व्यक्ति होता था। इसके अतिरिक्त हमें और अधिकारियों, कर्मचारियों का नाम भी ऋग्वेद में मिलता है, जैसे पुरप, जो कि दुर्गपति होता था, स्पर्श, जो गुप्तचर होता था, और दूत, जो कि संदेश वाहक हुआ करता था। ऋग्वेद में इनके अतिरिक्त सभा और समिति दो नाम हमें मिलते हैं। समिति संभवतः एक आम जनसभा थी, जिसमें जो विष है, जो जन है, उसके सभी लोग सम्मिलित होते थे। और सभा जो है, वो एक छोटी संस्था थी, समिति से छोटी होती थी, जिसमें ज्येष्ठ या विशिष्ट व्यक्ति ही भागीदारी करते थे। इस प्रकार सभा में अनुभवी, वयोवृद्ध, प्रतिष्ठित ये व्यक्ति हुआ करते थे। और सभा और समिति दोनों ही जनप्रतिनिधि सभाएँ थीं, जिनका राजा पर नियंत्रण रहता था। अब आती है बात न्याय व्यवस्था की। राजा, पुरोहित और अपने सभासदों की सहायता से, क्योंकि सभा सभा में कौन थे? वयोवृद्ध लोग थे, उनकी सहायता से न्याय का कार्य करता था। पशुधन की चोरी एक सामान्य अपराध था। यद्यपि चोर अन्न, वस्त्र, द्रव्य ये भी चुरा कर लेके जाते थे। आर्थिक लेन देन में धोखाधड़ी भी होती थी, द्यूत क्रीड़ा में बेईमानी होती थी, अन्न वस्त्र की चोरी होती थी और जो दंड दिया जाता था वो आमतौर पर शारीरिक या आर्थिक दंड दिया जाता था। कहीं कहीं हमें सौ गायों के रूप में भी दंड दिए जाने का उल्लेख है। इसके अतिरिक्त अपराधियों की जल परीक्षा, अग्नि परीक्षा, इस प्रकार की परीक्षाएँ भी ली जाती थी। हो सकता है कारागृह भी रहे होंगे, क्योंकि एक जगह हमें बंदी गृह का उल्लेख भी मिलता है, अपराधी को खूंटे से बांधे जाने का उल्लेख भी मिलता है। इस तरीके से, लेकिन मृत्यु दंड का उल्लेख हमें प्राप्त नहीं होता है, संभवतः वो बहुत ही कम दिया जाता था। अब बात करते हैं हम ऋग्वेद कालीन सामाजिक स्थिति की। ऋग्वेद के आरंभ में जो समाज था वो जनों से मिलकर बना हुआ था और प्रत्येक व्यक्ति की स्थिति समान थी, उनकी सामाजिक स्थिति समान थी और सभी को विश्व का अंग समझा जाता था। लेकिन विकास की प्रक्रिया में कुछ सामाजिक और आर्थिक आवश्यकताओं के अनुरूप कुछ वर्गों की उत्पत्ति हुई।
ऋग्वेद में हमें आर्य और दस्यु का उल्लेख मिलता है, लेकिन संभवतः ये समान संस्कृति के लोग थे, उन्हीं के मध्य विभाजन हुआ था। यानी आर्य वो थे जो ऋग्वेद की परंपराओं का या आर्य संस्कृति की जो परंपराएँ थी उनका पालन करते थे, लेकिन जो लोग इनका पालन नहीं करते थे, यानी उन देवताओं को नहीं मानते थे, उस तरीके के मंत्रों का पाठन नहीं करते थे, उन्हें उन्होंने दस्यु का नाम दे दिया लोग, ऐसा लगता है हमें। जो समाज के विभाजन की बात है, आर्थिक सामाजिक आवश्यकताओं के कारण समाज का विभाजन किया गया होगा। ऋग्वेद के दसवें मंडल के नब्बेवां जो मंत्र है, जिसे पुरुष सूक्त के नाम से जाना जाता है, उसमें पहली बार चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है। इस पुरुष सूक्त में कहा गया है कि एक विराट पुरुष के शरीर से वर्णों की उत्पत्ति हुई, मुख से ब्राह्मणों की, बाहों से क्षत्रियों की या राजन्यों की, जंघाओं से वैश्यों की तथा शूद्रों से, वो चरणों से शूद्रों की उत्पत्ति हुई है। इस प्रकार का ये सूक्त हमें दसवें मंडल में जाकर मिलता है। लेकिन ये जो वर्ण थे, ये कर्म आधारित थे। हर मनुष्य अपनी रुचि, अपनी क्षमता, अपनी योग्यता के अनुसार जो वर्ण है वो चुन सकता था। जैसे कि जो ऋषि अंगिरस हैं, वो ऋग्वेद में एक जगह कहते हैं, मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं और मेरी माता अन्न पीसने वाली है। हमारे साधन भिन्न है, परंतु हम सभी धन की कामना करते हैं। यानी एक ही परिवार के भिन्न भिन्न व्यक्ति भिन्न भिन्न वर्णों का पालन कर सकते थे। सामाजिक और राजनीतिक संगठन की जो सबसे छोटी इकाई थी वो परिवार होती थी, या हम उसे कुल कह सकते हैं। परिवार पितृसत्तात्मक थे और संयुक्त होते थे। पिता मुखिया होता था और जो मुखिया है उसे गृहपति या कुलपा कहा जाता था। विवाह एक पवित्र धार्मिक संस्कार माना जाता था और विवाह परिपक्व अवस्था में होते थे। ऐसा बाल विवाह का कोई उल्लेख हमें नहीं मिलता है। और विवाह का उद्देश्य होता था योग्य संतान की प्राप्ति, धार्मिक प्रयोजन और संतान प्राप्त करना आदि। अनुलोम और प्रतिलोम दोनों ही प्रकार के विवाह प्रचलित थे। अनुलोम प्रतिलोम विवाह का अर्थ है कि एक मतलब वर्ण जो है, दो भिन्न वर्णों के अंदर विवाह होना।
एक विवाह प्रथा ही प्रचलित मिलती है हमें, तथा ऐसा कोई संकेत नहीं मिलता जिसमें ये पता चले कि विधवा विवाह वर्जित हो, यानी विधवाएँ जो हैं वो भी विवाह कर सकती थी। ऋग्वेद के अंदर हमें स्त्री की स्थिति बहुत ही गौरवपूर्ण मिलती है। पुत्री के प्रति प्रेम भाव मिलता है। पुत्री को उपनयन यानी यज्ञोपवीत का, उच्चतम शिक्षा का और याज्ञिक अनुष्ठान करने का इसका भी अधिकार प्राप्त था और अपने भाइयों के साथ ब्रह्मचर्याश्रम में रहती हुई वो समस्त वैदिक शिक्षाओं का अध्ययन कर सकती थी। शिक्षित युवक और युवती के विवाह को श्रेष्ठ समझा जाता था। कन्याओं को स्वयं वर चुनने का अधिकार था और आप सावित्री सत्यवान की कथा से परिचित होंगे। सावित्री ने स्वयं अपने वर का चयन किया था। इसके अतिरिक्त जो स्त्रियाँ थीं वो सभा और समिति की कार्यवाही में भी भाग लेती थीं। एक जगह हमें ऋग्वेद में उल्लेख मिलता है कि जो स्त्री है वो रथ पर बैठकर और सभा में भाग लेने के लिए जा रही है। इसके अतिरिक्त स्त्रियों को ललित कलाओं की शिक्षा, कताई बुनाई सिलाई की शिक्षा, गायन नृत्य की शिक्षा आदि उनको दी जाती थी। भोजन में वे दूध, दही, घी और इनसे निर्मित वस्तुओं का उपयोग करते थे। हमें क्षीर पाकोदन यानी खीर और अपूपम घृतवंत यानी मालपुए, इसके अतिरिक्त मट्ठा और भी दूध दही की जो वस्तुएँ हैं वो हमें पता चलती हैं। इसके अतिरिक्त कुछ आर्य थे जो मांसाहार भी करते थे, हालाँकि ये सामान्यतः प्रचलन में नहीं था। इसके अतिरिक्त जौ, धान्य यानी व्रीहि और माश जिसे उड़द कहा गया है, ये भी विशेष रूप से प्रयुक्त में होता था। सुरापान की निंदा की गई है। ये कहा गया है कि जो सुरापान करते हैं वो अपने आप को विनाश की ओर ले जाते हैं, इससे अच्छा है कि वो खेती करें। लेकिन जो सोम रस है उसे बहुत ही स्फूर्तिदायक, गुणकारी और शक्तिवर्धक कहा गया है, क्योंकि सोमरस जो है वो सोम नामक एक वनस्पति से एक प्रक्रिया के द्वारा निकाला जाता था और ये इतना बलवर्धक था, इतना स्फूर्तिदायक था कि सोम को बाद में एक देवता की संज्ञा दे दी गई। गाय को अधन्या यानी जिसका वध न किया जा सके ऐसा कहा गया है। संभवतः ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि गाय जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण थी। गाय के जितने भी उत्पादन हैं वो सब भी बड़े उपयोगी थे और गाय के जो बच्चे हैं, चाहे बछड़ी हो तो गाय बनती थी और जो बछड़ा है वो खेती के काम आता था। संभवतः इसलिए गाय जो है उसको बहुत ही महत्वपूर्ण मानते हुए उसे अधन्या जो है वो कहा गया है। वेशभूषा में हम देखते हैं कि हमें तीन प्रकार के जो वस्त्र हैं उनका उल्लेख मिलता है। नीवी जो कमर के नीचे पहना जाता था, वास जो कमर से ऊपर शरीर के मध्य भाग पर पहना जाने वाला वस्त्र था, तथा अधिवास या द्रापी जो ऊपर से धारण किए जाने वाला उत्तरीय जैसा कोई वस्त्र था। पुरुष जो थे वो उष्णीय, जिसे पगड़ी जैसा वस्त्र कहते हैं, वो पहनते थे। इसके अतिरिक्त हमें सूची से कपड़े सिलने की कला, इसका पता चलता है, सूची यानी सुई से। तो इसका मतलब ऋग्वैदिक आर्य कपड़ा सिलना भी जानते थे। केश विन्यास, केश प्रसाधन, विभिन्न अलंकरण, ये सब हमें मिलते हैं। कान में पहने जाने वाला, कुरुईर यानी मस्तक पे पहने जाने वाला, निष्क ग्रीव जो कंठ में पहना जाए, मणिग्रीव जो मोतिया का हार है, रुक्म वक्षस जो वक्ष स्थल पर शोभित आभूषण हो, खादी यानी कंगन आदि अनेकों आभूषणों का उल्लेख हमें प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त जो आमोद प्रमोद था उसमें हम देखते हैं कि आखेट यानी शिकार करना, जुआ खेलना, संगीत, नृत्य आदि से मनोरंजन करना, रथ दौड़ करना, मल्लयुद्ध करना, वाद्य यंत्र बजाना जिनमें जो वीणा है, दुधुम्बी है, तो बांसुरी है, शंख है, झांझ है, मृदंग है आदि जो वाद्य यंत्र हैं उनका भी हमें उल्लेख मिलता है। और इन सबसे मल्लयुद्ध, रथ दौड़ सबसे वो सामूहिक रूप से मनोरंजन किया करते थे। इस प्रकार विद्यार्थियों, आज हमने देखा आर्यों के भौगोलिक विस्तार के बारे में, उनके राजनीतिक जीवन और सामाजिक जीवन के बारे में। अब अपने अगले वीडियो में हम इनके आर्थिक जीवन और धार्मिक जीवन की चर्चा करेंगे।